आज मैं अपनी जो वीडियो लेग आने वालों यह होने वाली अपनी मारूती सुजुकी स्विप्ट पेस लिफ्ट 2014 के बारे में तो यह जो अपनी वीडियो है यह कंप्लीट पूरा डिटील रिव्यू रहने वाली अपनी बेस मॉडल और अपनी टॉप मॉडल की मतलब क्या मैं डिटेल आपको पताने वाला हूं अपनी मारूती सुजुकी सुख्षी तो आईए अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं तो दोस्तों आप सब सामने देख सकते हो यह अपना VXI वेरियंट है मिड वेरियंट इसको बोल सकते हैं इसके कुछ जो है वीडियो जो है लीक्स है वैसे बेस वेरियंट है अपना यह वेरियंट मैनुल प्लस ऑटोमेटिक दोनों में ही जो है एविलेबल होने वाला है उसके बाद अगर मैं बात करूं अपने इसके एक्स्टीरियर की तो आप देख सकते हो उसमें भी आपको LED का जो है काम वो देखने के लिए मिल जाए हो कि अपने जो इसमें अपने एलॉय नहीं मिलने वाल से अपने जू है रिम वह केसा है है और अपने five वेरियंट जो है वह आने वाले है अपने ल्लक's आई ऑल अपने जह ऐड़ियोभले हैं यह वइरेन्ट यह सब आने वाले लीग्स आइए अ-पना वह फैंट बेरियों की तो वो हमको अपने प्यानो ब्लैक में जो है वो मिलने वाली है उसके बाद अपने जो प्रोजेक्टर हेलोजन हेड लेंब्स का जो है सेट अप इसमें मिलने वाला है अपने हेलोजन टैन इंडिकेटर जो है वो मिलने वाले है उसके बाद मैं बाद करूँ अपना अपना वीक्स रहने वाले इस में अपको daytime running lights जो हैं वो देखने के लिए मिल जाएंगी उसके बाद हमको अपना समें जो Chrome strip है वो भी देखने के लिए मिलने वाली है अपने बेस विरेंट में जो अपने तेक्त Damascus swift का उसमें अपना touchscreen infotainment system जो है वूî नहीं मिलने वाला है अपना wireless and aut वह भी नहीं मिलने वाला Apple CarPlay अपना Auto Climate Control वह भी नहीं मिलने वाला यह सब चीजे जो है अपनी नहीं मिलने वाली उसके साथ मैं बताऊं आपको अपना जो Keyless Entry होती है वह आपको देखने के लिए मिल जाएगी लेकिन जो आपको Start पुष बटन होता है वह नहीं मिलने वाला आपको नॉर्मल ही की से जो है अपनी गाड़ी स्टार्ट और करनी पड़ेगी अपने बेस फिरेंट में अपना six bags airbags जो है वह देखने के लिए मिलने वाले हैं तो मतलब यह सब चीजे तो है सेफटी को लेके वह अपना बेस टू स से लेके टॉप वेरियंट तक वह अपनी कंपनी ने मतलब रखी गई है उसके बाद आपको ABS with EBD एंड रेयर पार्किंग सेंसर जो है six airbags के साथ वह अपना बेस वेरियंट में कंपनी दे रही है मतलब यह अपने स्टेंडर्ड है six airbags all variants में जो है आपको देखने के लिए मि बात करूं तो उसमें 1.2 लीटर जेट सीरीज 3 सिलिंडर पैट्रोल इंजन देखने के लिए मिल जाएगा उस जो की हमको 80 भी और 112 न्यूटन मीटर का टॉर्ग हमको दे देगा उसके बाद मैं बात करूं अपना फाइव स्पीड मैनुवल और आटो जो है ट्रांसमेशन व तो वो भी इस बाहर भी 25.72 किलो मेटर का जो है हमको फ्यूल एवरेज जो है वो निकाल के देने वाली है साथी साथ बात करूं मैं अपनी प्राइजिंग की तो कंपनी जो है 6.5 लैक्स एक शोरूम प्राइज जो है वो रखने वाली है अपनी अमारत यूसों की स्विफ फ मतलब 6-10 लैक्स सेगमेंट की जो गाड़िया है वो अपनी राइवल्री इसकी रहने वाली है तो फाइनली अपनी जो मारती सुजू की स्विफ्ट है यह अपने लॉंच से पहले ही अपने शोरूम तक जो है पहुशनी लग गई है यह अपना यह अपना मैगमा ग्रे कलर जो है वो स्पोर्ट किया गया है यह अपना बेस पेरियंट है लेकिन अब अगर आप दिहान से देखोगे मतलब तो यह अपको अपनी टॉप मॉडल जैसी जो है वो देखने के लिए मिलने वाली है इसका अपना सिंपल सा रीजन है अपने टेल लेम जो है वो आपको वाले है वही देखने के लिए मिल जाएंगे उसके साथ साथ आप देख सकते हो अपना चार इन्होंने सेंसर दे रखे हैं अपने पार्किंग सेंसर उसके साथ आपको रिफ्लेक्टर भी जो है वो भी जो है देखने के लिए मिलने वाले साथी में बात करूं और अपने हमको नहीं देने वाली है साथ ही मैं बात करूँ अपने ORVM कि उसमें कुछ आपको कुछ खास चेंज जो है वो देखने के लिए नहीं मिलने वाला है जैसा भी आप लेंगे वैसे ही मलब लग का आपको अपना ORVM देखने के लिए मिल जाएगा उसके साथ साथ अपने अपने बेस वेरियंट में जो अपना ORVM है वो आपका आटमेटिक नहीं देखने के लिए मिलने वाला है मतलब आप अपना बटन से आड़़्स नहीं कर सकते हैं अपना अपने ORVM जो है वो एड़्जस्ट फोल्ड और अनफोल्ड कर सकते हो साथी मैं बात करूँ अपने डो पर दोंहिए उसमें आपना खर में को बाद करो जो को अपने इनवी मिलने वाला है लेकिन आपको अपने ईन्देव्न होगा रहेगा आपको अपने आपको steering पे भी कोई भी जो है control वो देखने के लिए नहीं मिल लाए अपना normal steering wheel आपको देखने के लिए मिल जाएगा बात करें अपने top and variant की तो उसमें आपको अपना 3-cylender engine देखने के लिए मिल जाएंगे उसके बात करूपावर फिगर की तो आपको अपना 3-cylender जो है वो अपना इंजन देखने के लिए मिल जाएंगा आपको 26 km पर लीटर की जो है निकाल के देने वाला है मतलब 26 नहीं मतलब 25.5 जो है कमपनी ने बोला है त जब 26 उसको मान सकते हैं और साथ ही मैं बात करूँ उसकी अपनी बुकिंग अपनी जो है स्टार्ट हो चुकी अप 11,000 रुपे देके जो अपनी गाड़ी बुक कर सकते हैं अभी और साथ मैं आपको बता दूँ अपनी अपनी लॉंच टेट जो है अपनी 9 में अपनी मारुति सुजू की सुफ जो है ऑफिशली लॉंच कर चुकी है तो जल्दी अलदी आके अपनी गाड़ी बुक कर लीज़ें तो कैसी लगी अप कोई है मारुति सुजू की सुफ पे स्लिप की है वीडियो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख के बताना मिलेंगे ऐसे ही एक और वीड हुआ है